साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। इस वीडियो के पहले भाग में हमने आपको बताया था कि देश के सबसे मजबूत कार्यालय यानी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से आठ वरिष्ठ नौकरशाह निकलने की तैयारी में हैं। उन नौकरशाहों ने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को लेकर जो आरोप लगाए थे उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कार्यशैली तो सवालों के घेरे में थी ही, साथ ही साथ इस बात पर भी उन्होंने सवाल उठाए थे कि ऐसे ऐसे लोग जो नॉन आईएएस हैं और सरकार में सीधे तौर पर शामिल नहीं हैं, वो लोग दखलंदाजी रखते हैं। पीएमओ से लेकर सरकार की तमाम सारी नीतियां नीतियों को बनाने में, इतना ही नहीं तमाम मंत्रालयों की नीतियों पर को भी वो लोग प्रभावित करते हैं। उस समय मैंने आपसे कहा था कि अगले वीडियो में ये मैं खुलासा करूंगा कि आखिर वो कौन लोग हैं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा इस सरकार को चला रहे हैं। तो इसका सीधा सीधा उत्तर ये है कि जब सामान्य तौर पर लोगों की बातचीत में ये बात आ गई है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ सरकार में दखलंदाजी रखता है, तो इससे एक कदम आगे बढ़ते हुए राष्ट्रीय सेवक संघ से जुड़े हुए लोगों ने सीधे सीधे तौर पर RSS को इन्वॉल्व न करके 2009 में अजीत डोभाल ने एक संगठन बनाया जिसका नाम था विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन, और ये दिल्ली में चाणक्यपुरी में इसका ऑफिस बनाया। और इस संगठन का एकमात्र उद्देश्य था, था किसी तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यानी कि दक्षिणपंथी विचारधारा को सत्ता पर काबिज कराना। 2014 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार बनने के बाद जिस तरीके से VIF से यानी कि विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन से प्लेसमेंट होने शुरू हुए, उससे ये बात किसी से छुपी नहीं रह गई कि विवेकानंद फाउंडेशन डायरेक्ट इनडायरेक्ट इस सरकार को लाने के लिए ही काम कर रहा था। 2005 में अजीत डोभाल इंटेलिजेंस ब्यूरो के चीफ पद से रिटायर्ड होते हैं और 2009 में ही विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन की स्थापना दिल्ली में कर लेते हैं। हालांकि जब इस पर यह आरोप लगते हैं कि संघ की मानसिकता से ग्रसित है, तो बार बार अजीत डोभाल बचाव करते हैं कि नहीं, इसका संघ से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन हकीकत यही है कि 1970 में संघ के सरकारवाह एकनाथ रानाडे ने कन्याकुमारी में जिस विवेकानंद केंद्र की स्थापना की थी, उसी विवेकानंद केंद्र से जुड़ा हुआ है विवेकानंद फाउंडेशन। जब विवेकानंद फाउंडेशन के अंदर आप एंट्री करते हैं, यानी कि चाणक्यपुरी स्थित उसके ऑफिस में जब जाते हैं, तो एकनाथ रानाडे की और तमाम सारे संघ के जुड़े हुए लोगों की वहां पर फोटो आपको दिख जाती है। एस गुरुमूर्ति यानी कि स्वामीनाथन गुरुमूर्ति जो संघ की स्वदेशी जागरण मंच की शाखा के संयोजक होते हैं, वो सीधे सीधे इसमें इन्वॉल्व होते हैं। तमाम सारे लेखक और पत्रकार वो लोग जो संघ की मानसिकता से जुड़े हुए हैं, वो इस विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन के सदस्य के तौर पर काम करते हैं। विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन से जुड़े हुए जिन लोगों का कैंपस प्लेसमेंट सीधे सीधे VIF से सरकार में हो गया, उन लोगों में पहला नाम आता है अजीत डोभाल का। सब लोग इस नाम से वाकिफ हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार का पद उनको दिया गया, लेकिन हकीकत यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जेम्स बॉन्ड के तौर पर काम करते हैं। न सरकार बनने के बाद बल्कि सरकार बनने से पहले जब इशरत जहां मुठभेड़ मामले में नरेंद्र मोदी को फंसाने की कोशिश की गई तो उस उनके बचाव में सीधे सीधे अजीत डोभाल उतर आए थे और उन्होंने कहा था कि इशरत जहां एक आतंकवादी संगठन से जुड़ी हुई है। तमाम सारे ऐसे मामलों में जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनने से करने के बाद नहीं, उसके पहले भी फंसते नजर आए, वहां पर VIF और अजीत डोभाल उनके लिए ढाल की तरह खड़ा रहा।
अजीत डोभाल जब वहां चले गए, यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बन गए, तो उनके स्थान पर पूर्व सेना प्रमुख एनसी विज को इस विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन का निदेशक बना दिया गया। दूसरा नाम आता है नृपेंद्र मिश्रा का। सभी लोग जानते हैं कितने ताकतवर इस समय ब्यूरोक्रेट हैं, प्रधानमंत्री के प्रमुख सचिव यानी कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, वो भी इसी VIF से जुड़े हुए थे। पी के मिश्रा, वो भी इसी VIF से जुड़े थे, इसमें सीनियर फेलो थे, उनको एडिशनल प्रिंसिपल सेक्रेटरी बनाया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार में। बी के सारस्वत डीआरडीओ के पूर्व डीजी हैं, इनको नीति आयोग का सदस्य का पद देकर इनको उपकृत, उपकृत किया गया। स्वामीनाथन गुरुमूर्ति, इस नाम से भी सभी वाकिफ हैं, जब इसकी स्थापना हुई थी तो उसके, उसमें स्वामीनाथन गुरुमूर्ति का एक बड़ा हाथ था। स्वदेशी जागरण, जागरण मंच से जुड़े हुए हैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के, इनको हाल में ही आरबीआई बोर्ड के निदेशक के तौर, तौर पर स्थापित किया गया। इतना ही नहीं, तमाम सारे आर्थिक मामलों में सलाह देते रहते हैं और इनकी मानसिकता यानी कि जो दक्षिणपंथ की मानसिकता है वो सरकार की आर्थिक सलाहों में दिखती भी है। विवेक देवरॉय आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष हैं। हाल में ही एक, एक पुस्तक का विमोचन हुआ था जिसमें विवेक देबरॉय और स्वामीनाथन गुरुमूर्ति दिखाई दिए थे। दूरदर्शन उस प्रोग्राम को लाइव काट रहा था, तो लोगों के जहन में एक सवाल भी आया कि आखिर क्या वजह है, ये कौन लोग हैं जिनको लगातार आधे से आधे घंटे से लेकर 35 मिनट तक दूरदर्शन काट रहा है। उस सवाल का उत्तर ये था कि सारे लोग विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन से जुड़े हुए लोग थे। उसमें आर वैद्यनाथन भी शामिल थे जो आईआईएम बेंगलुरु के प्रोफेसर हैं और सीधे सीधे सरकार को आर्थिक मामलों पर सलाह देते हैं, वो भी दक्षिणपंथी मानसिकता के माने जाते हैं। अनिल बैजल जो VIF से जुड़े हुए थे, उनको दिल्ली का उपराज्यपाल का पद देकर उपकृत किया गया है। यूपी और पंजाब के डीजीपी रहे प्रकाश सिंह का नाम से सब लोग वाकिफ हैं। इन्होंने 2015 में Indian police foundation and institute की स्थापना की। राजनाथ सिंह गृह मंत्री रहते हुए उसके उद्घाटन में पहुंचे, ये भी VIF से जुड़े हुए थे। पूर्व राजदूत टीसीए रंगाचारी, पूर्व वायुसेना प्रमुख एस जी इनामदार, पूर्व विदेश सचिव कपिल सिब्बल, ये सभी वो नाम हैं जो कभी ना कभी किसी महत्वपूर्ण पद पर रहे हैं और ये VIF से जुड़ करके दक्षिणपंथ की विचारधारा का प्रचार प्रसार कर रहे थे। रॉ के पूर्व सचिव ए के वर्मा, जिन पर आय से अधिक संपत्ति का आरोप भी लगा और यह भी आरोप लगे कि सीआईए को एक अधिकारी जो रॉ का पूर्व अधिकारी सीआईए को सूचना पहुंचाता था उसकी मदद करते थे ए के वर्मा। रॉ के पूर्व प्रमुख सी डी सहाय, पूर्व राजदूत प्रभात प्रकाश शुक्ला, पूर्व सेना प्रमुख बी एन शर्मा, पूर्व वायुसेना प्रमुख एस कृष्णास्वामी, ये मैंने चुनिंदा नाम बताए। ऐसे तमाम सारे नाम हैं जो सेना प्रमुख के तौर पर, जो रॉ के प्रमुख के तौर पर या तमाम सारे देश के संवैधानिक संस्थाओं के प्रमुख के तौर पर जाने जाते थे, वो सारे लोग VIF से, VIF से कभी ना कभी जुड़े रहे हैं। यानी कि वो लोग जो विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन से जुड़े हुए थे उनको प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से सरकार ने उपकृत किया है। वो सीधे तौर पर सरकार को सलाह दे रहे हैं या अप्रत्यक्ष तौर पर किताबें लिख करके, लेख लिख करके सरकार को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। आपके मन में यह भी सवाल आ सकता है कि जो लोग सरकार में पहुंच गए हैं वो तो सरकार के लिए काम कर रहे हैं और जो लोग सरकार के लिए नहीं पहुंचे वो आखिर क्या कर रहे हैं। तो इसका उत्तर यह है कि वो लोग किताबें लिख रहे, किताबें लिख करके सरकार के पक्ष, पक्ष में माहौल बना रहे हैं। तीन उदाहरण मैं आपके सामने रखता हूं जिससे स्पष्ट हो जाएगा कि VIF से जुड़े हुए पूर्व अधिकारी, पूर्व सैन्य प्रमुख, डीआरडीओ के पूर्व, पूर्व, पूर्व प्रमुख कैसे सरकार को बचाने के लिए आगे आ जाते हैं। हाल में ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक घोषणा की कि उन्होंने एंटी सैटेलाइट मिसाइल का सफल परीक्षण कर लिया है और एक सैटेलाइट को मार गिराया। इसके बाद बीके सारस्वत जो डीआरडीओ के पूर्व प्रमुख रहे हैं, जी माधवन नायर जो इसरो के पूर्व प्रमुख रहे हैं, ये दोनों आगे आए और उन्होंने इस बात को लेकर यूपीए सरकार की भर्त्सना की और कहा कि यूपीए सरकार में इच्छा शक्ति नहीं थी इसलिए ये सफल नहीं हो पाया। आपने इसको इस तौर पर देखा कि इसरो का पूर्व प्रमुख कोई बात कह रहा है, डीआरडीओ को प्रमुख पूर्व प्रमुख कोई बात कह रहा है, तो निश्चित में निश्चित रूप से इस मामले में सच्चाई होगी, क्योंकि ये ये अभियान डीआरडीओ और इसरो द्वारा संयुक्त रूप से पूरा किया गया था। लेकिन जब आप इसको करीब से देखते हैं तो पाते हैं कि जी माधवन नायर अमित शाह की उपस्थिति में बीजेपी में शामिल हो जाते हैं, यानी कि बीजेपी नेता हो जाते हैं। जब आप बीजेपी नेता के तौर पर देखते हैं तो इस बयान के मामले मा, मायने अलग हो जाते हैं। इसी तरह डीआरडीओ के पूर्व डीजी बीके सारस्वत को जब आप इस तौर पर देखते हैं कि वो डीआरडी डीआरडीओ के पूर्व डीजी हैं तो आपको उनकी बात ठीक लगती है, लेकिन जब इस तौर पर देखते हैं कि वो VIF से जुड़े हुए थे और VIF से जुड़े होने के कारण उनको नीति आयोग में सदस्य बनाकर सरकार ने उपकृत किया, तो आपको खेल समझ में आ जाता है कि आखिर ये क्यों सवाल उठा रहे हैं और कहीं किसी एक पार्टी के पक्ष में सीधे सीधे प्रचार अभियान को हवा तो नहीं दे रहे हैं। उसी तरीके से दूसरा उदाहरण, जब नोटबंदी होती है तो ऐसे में एस वैद्यनाथन सामने आते हैं, एस गुरुमूर्ति सामने आते हैं, तो आपको लगता है कि ये दोनों लोग तो आर्थिक मामलों के बहुत जानकार हैं और ये कह रहे हैं तो ठीक कह रहे होंगे। लेकिन जब आप ये देखते हैं कि सीधे सीधे VIF से जुड़े हुए थे और सरकार के खिलाफ यानी कि यूपीए सरकार के खिलाफ जो पूरा कैंपेन चल रहा था उसमें इन्वॉल्व थे, तो आपको बात समझ में आ जाती है कि खास मानसिकता के कारण ये विरोध कर रहे हैं। तीसरा उदाहरण मैं आपको समझाता हूं। पूर्व विदेश सचिव की हैसियत से जब कंवल सिब्बल से यह पूछा गया कि भारत पाकिस्तान के बीच में जो गतिरोध कर चल रहा है उसमें भारत को क्या करना चाहिए, तो उन्होंने कहा कि भारत को पाकिस्तान से सिंधु जल संधि तोड़ देना चाहिए जिससे पाकिस्तान सीधा हो जाएगा। लेकिन जब आप ये देखते हैं कि ये बयान किसी पूर्व विदेश सचिव का ना होकर के VIF यानी कि विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन जो दक्षिणपंथी विचारधारा है उससे जुड़े हुए किसी नौकरशाह का आ रहा है, तो आप इस बात को ज्यादा बेहतर ढंग से समझे समझेंगे। ये तीन उदाहरण मैंने आपको इसलिए बताए कि किस तरीके से लेख लिख करके, किस तरीके से डिबेट में बैठ करके, किसी किस तरीके से पुस्तकों का विमोचन करवा करवा करके एक खास मानसिकता का सपोर्ट ये सारे लोग मिलकर के कर रहे हैं। अब सवाल यह उठता है कि 2009 में अजीत डोभाल जब VIF की स्थापना कर लेते हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2014 में सरकार में आते हैं, तो 2009 से 2014 तक आखिर VIF से जुड़े हुए अधिकारी कर्मचारी क्या कर रहे थे? तो मैं बता देता हूं आपको, 2011 में बाबा रामदेव के नेतृत्व में इसी विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन में एक बैठक होती है जिसमें तय किया जाता है कि काला धन और भ्रष्टाचार को बड़ा मुद्दा बनाना है। उस बैठक में कौन लोग शामिल थे उससे आपको तस्वीर स्पष्ट हो जाएगी। अरविंद केजरीवाल उसमें शामिल थे, के एन गोविंदाचार्य उसमें शामिल थे, अन्ना हजारे उसमें शामिल थे, किरण वेदी किरण बेदी उसमें शामिल थी, अजीत डोभाल उसमें शामिल थे, आर वैद्यनाथन उसमें शामिल थे, एस गुरुमूर्ति उसमें शामिल थे। ये तमाम सारे वो लोग हैं जो सीधे सीधे विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन के साथ ही साथ दक्षिणपंथी विचारधारा के माने जाते हैं। इस मीटिंग में फैसला लिया गया कि पूरे देश में काला धन और भ्रष्टाचार के खिलाफ एक मुहिम चलानी है। मुहिम चलाई गई, अन्ना हजारे को सीधे सीधे जंतर मंतर पर बैठाल दिया गया और जो नाम मैंने आपको बताए उन नामों को सरकार बनने के बाद कहीं ना कहीं उपकृत किया गया। यानी कि 2011 के बाद जो यूपीए सरकार के खिलाफ, भ्रष्टाचार के खिलाफ, काले धन के खिलाफ मुहिम चली थी, उसमें सीधी सीधी दखल अंदाजी इस विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन की, यानी कि उन लोगों की थी जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सत्ता में आते हुए, प्रधानमंत्री बनते हुए देखना चाहते थे। इस वीडियो से वंचित तबके के नेताओं और पार्टियों को भी सबक लेने की जरूरत है जो अपने इर्द गिर्द जबानी कुर्बान गिरोह और सिर्फ नारेबाजों की टीम को रखना चाहते हैं। वो लोग बुद्धिजीवियों से किनारा करके रखते हैं। शायद यही वजह है कि उनकी सरकारें आने के बाद या तो स्थायी तौर पर अच्छा काम नहीं कर पाती हैं या ज्यादा दिन तक टिक नहीं पाती हैं। इस वीडियो के माध्यम से नेशनल जनमत ये बताना चाहता था कि जिस RSS पर हम बार बार आरोप लगाते हैं, उसी से जुड़ा हुआ एक संगठन विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन कैसे सरकार में सीधे सीधे दखलंदाजी कर रहा है और कैसे अपनी मानसिकता के लोगों को आईएएस न होते हुए भी ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार महत्वपूर्ण पदों पर बैठाल रही है। विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन की हैसियत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि उससे जुड़े हुए नृपेंद्र मिश्रा को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रमुख सचिव बनाने का इतना दबाव था कि उसके लिए अध्यादेश लाया गया, कानून में बदलाव किया गया, क्योंकि नृपेंद्र मिश्रा ट्राई के चेयरमैन रह चुके थे और कानून ये था कि ट्राई का चेयरमैन रह चुका कोई व्यक्ति बाद में कोई सरकारी पद नहीं ले सकता। लेकिन उन दबाव था, नृपेंद्र मिश्रा को प्रधानमंत्री का प्रमुख सचिव बनाना था, तो उसके लिए नियम में बदलाव किया गया, कानून लाया गया, बाद में अध्यादेश में बदलाव करके उनका अपना प्रधान सचिव बनाया गया। आप देखते रहिए नेशनल जनमत, क्योंकि इस तरह की बातें लोगों तक पहुंचना बहुत जरूरी है। और अगर आप जागरूक हो रहे हैं इस तरह की वीडियो से, तो इस तरह के वीडियो या बातों के माध्यम से इस बात को गांव गली में पहुंचाएं ताकि लोग समझ सकें कि किस तरीके से आपकी नीतियों को बनाने वाले लोग आपके द्वारा चुनकर नहीं जा रहे हैं, बल्कि सरकार अपनी खास मानसिकता से जुड़े हुए लोगों को आईएएस ना होते हुए भी, सरकार में ना होते हुए भी, सांसद विधायक ना होते हुए भी सरकार में शामिल करके इन्वॉल्व कर ले रही है। जागरूक सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान।
तो अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।